नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel objective centre पर। जैसा कि दोस्तों यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हैं दोस्तों, ये हमारा diesel mechanic का दोस्तों ऑफिशियल पेपर है। आईटीआई का जो cbt पेपर हुआ था दोस्तों 2022 में, देख सकते हैं 9 अगस्त 2022 का ये हमारा ऑफिशियल पेपर है। तो देखिए दोस्तों, इसमें जो है आपको अड़तीस क्वेश्चन देखने को मिलेगा दोस्तों ट्रेड थ्योरी का, छः क्वेश्चन एम्प्लॉय, छः क्वेश्चन यहाँ पर इंजीनियरिंग ड्राइंग का मिलेगा, छः question workshop calculation and science का, और इसके बाद दोस्तों पच्चीस क्वेश्चन मिलेगा आपको workshop calculation and science sorry employability skill का। ठीक, तो इस तरह से दोस्तों आपका पचहत्तर क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। तो इसमें देखिए ट्रेड थ्योरी का हम लोग सबसे पहले क्वेश्चन देख लेते हैं। ट्रेड थ्योरी में देखिए यहाँ पर पहला क्वेश्चन दिया गया है कि which instrument is use to measure the diameter of camshaft general journals, यानी कि कैम शाफ्ट पत्रिकाओं के व्यास को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है। तो देखिए कैम शाफ्ट पत्रिकाओं के व्यास को मापने के लिए जो उपकरण यूज किया जाता है वह रहता है हमारा आउटसाइड माइक्रोमीटर, यानी कि माइक्रोमीटर के बाहर। दूसरा क्वेश्चन है what is the name of the equipment. चित्र में ये जो आपको उपकरण दिखाया गया है ये कौन सा उपकरण है? तो देखिए ये जो उपकरण है दोस्तों ये हमारा कहलाता है सरफेस प्लेट। तो सरफेस प्लेट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है what is the name of the file. दोस्तों ये जो चित्र में आपको रेती दिख रहा है ये किस प्रकार का रेती है? तो देखिए ये जो आपको रेती दिख रहा है ये हमारा कहलाता है रस्प कट फाइल। तो रस्प कट फाइल का ये हमारा फिगर दिया गया है। देखिए अब यहाँ पर हमारा चौथा क्वेश्चन यहाँ पर करा है कि which logic gate is called as inverter, यानी कि किस तरह के गेट को इन्वर्टर कहा जाता है। तो देखिए नॉट गेट को दोस्तों इन्वर्टर कहा जाता है। ठीक, तो नॉट गेट को हम लोग इन्वर्टर बोलते हैं। पांचवा क्वेश्चन यहाँ पर करा है कि which engine is used sea water cooling, कौन सा इंजन इस्तेमाल किया समुद्री के पानी कूलिंग है। तो देखिए तो कह रहा है जो सी वाटर कूलिंग होता है उसके लिए हम लोग विच इंजन इज यूज्ड, यानी कि उसके लिए हम लोग कौन सा इंजन यूज करते हैं, तो मैराइन इंजन का प्रयोग करते हैं दोस्तों समुद्र के पानी की कूलिंग के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं, देख ये दिया गया है। छठा क्वेश्चन है what is the name of the cleaning method. चित्र में दोस्तों ये जो आपको क्लीनिंग या साफ करने की विधि दिखाई गई है ये क्या है? देखिए ये जो है दोस्तों हमारा है रिवर्स फ्लशिंग सिस्टम। तो रिवर्स फ्लशिंग सिस्टम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सातवां क्वेश्चन करा है what is the name of the engine, यानी कि चित्र में दोस्तों ये जो आपको इंजन नीचे दिखाया गया है ये हमारा किस प्रकार का इंजन है। तो देखिए ये जो दोस्तों इंजन दिखाया गया है ये इंजन है दोस्तों हमारा अपोज्ड पिस्टन इंजन। तो अपोज्ड पिस्टन इंजन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। आठवां क्वेश्चन यहाँ पर कर what is the name of the screw. चित्र में दोस्तों ये जो आपको स्क्रू दिखाया गया है ये किस प्रकार का स्क्रू है? तो दोस्तों ये जो स्क्रू है ये हमारा कहलाता है थंब स्क्रू। तो थंब स्क्रू यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। नौवां क्वेश्चन है कि which one is non pollution gas, यानी कि गैर प्रदूषण गैस कौन सी है। तो देखिए जो नॉन पोल्यूशन गैस है दोस्तों वह है हमारा ऑक्सीजन यानी कि O two.
दसवां क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि how the fluid coupling is termed, यानी कि द्रव युग्मन को कैसे कहा जाता है। तो देखिए जो द्रव युग्मन होता है उसको दोस्तों हम लोग हाइड्रोडायनामिक डिवाइस भी कहते हैं। तो हाइड्रोडायनामिक डिवाइस यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि which electronic component is used as a solid state switch, यानी कि ठोस अवस्था स्विच के रूप में किस इलेक्ट्रिक घटक का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए यूज किया जाता है दोस्तों ट्रांजिस्टर का। तो ट्रांजिस्टर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बारह नंबर क्वेश्चन है what is the type of the engine. ये दोस्तों चित्र में जो इंजन आपको दिखाया गया है ये किस प्रकार का इंजन है। तो देखिए ये जो इंजन है दोस्तों ये हमारा कहलाता है इन लाइन इंजन। तो इन लाइन इंजन का दोस्तों ये हमारा फिगर है। अब देखिए तेरह नंबर क्वेश्चन है, कह रहा है कि which device used to increase the torque, यानी कि टार्क को बढ़ाने के लिए किस उपकरण को यूज किया जाता है। तो देखिए टार्क को बढ़ाने के लिए जो हम लोग उपकरण यूज करते हैं वह रहता है हमारा गियर रिडक्शन ड्राइव। तो गियर कम करने की ड्राइव, तो गियर रिडक्शन ड्राइव यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Name of the type of muffler, यहाँ पर दोस्तों चित्र में ये जो मफलर दिखाया गया इसका नाम क्या है। तो देखिए ये जो मफलर है दोस्तों ये हमारा है बाफल टाइप मफलर। तो बाफल टाइप मफलर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है what is the name of the test carried out, यानी कि दोस्तों यहाँ पर कह रहा है कि ये जो फिगर दिखाया गया है इसका परीक्षण क्या है। तो परीक्षण का नाम ये जो है दोस्तों ये हमारा कहलाता है ओपन सर्किट टेस्ट। तो ओपन सर्किट टेस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन है what is the name of the part mark as the X, X के रूप में जो चिन्हित भाग है वो क्या है। तो देखिए यहाँ पर जो यक्स पार्ट है ये हमारा क्या कहलाता है। तो ये है दोस्तों हमारा ऑयल पंप स्ट्रेनर, यानी कि तेल पंप छलनी है। ठीक, सत्रह नंबर क्वेश्चन है what is the name of the portion below the piston boss, यानी कि पिस्टन बास के नीचे के हिस्से को क्या कहा जाता है। तो देखिए पिस्टन बास के नीचे के हिस्से को दोस्तों हम लोग बोलते हैं पिस्टन की स्कर्ट, यानी कि स्कर्ट ऑफ द पिस्टन. अठारह नंबर क्वेश्चन है which key is which key is used for tapered shaft fitting, यानी कि पतला शाफ्ट फिटिंग के लिए किस कुंजी का उपयोग किया जाता है। तो इसके लिए किया जाता है दोस्तों वुडरफ की का प्रयोग। उन्नीस नंबर क्वेश्चन है what is the name of the key, ये जो आपको की दिखाया गया है इस की का नाम क्या है। तो दोस्तों ये हमारा कहलाता है हालो सैडल की। तो हालो सैडल की यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। बीस नंबर क्वेश्चन है where is turbocharge mounted, यानी कि जो टर्बो चार्जर होता है दोस्तों वह कहाँ पर लगाया जाता है या माउंट किया जाता है। तो किया जाता है एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड। तो एग्जॉस्ट मैनिफोल्ड यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। Twenty one number question है what is the purpose of chisel, यानी कि छैनी का मेन उद्देश्य क्या होता है या हम लोग उसका किस लिए यूज करते हैं। तो चिपिंग के लिए हम लोग दोस्तों चीजल का प्रयोग करते हैं।
बाईस नंबर क्वेश्चन है, which is the drive source of a camshaft. Camshaft का ड्राइव स्रोत कौन सा है? तो देखिए कैम शाफ्ट का जो ड्राइव स्रोत है दोस्तों ये है हमारा क्रैंक शाफ्ट। तो क्रैंक शाफ्ट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 23 नंबर क्वेश्चन है, where the flywheel is fitted in the engine. Engine में फ्लाई व्हील कहाँ फिट किया जाता है? तो देखिए इंजन में जो फ्लाई व्हील होता है दोस्तों ये फिट किया जाता है क्रैंक शाफ्ट पर। तो क्रैंक शाफ्ट यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 24 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, what is the use of a bench vice, यानी कि बेंच वाइस का उपयोग क्या है? तो देखिए दोस्तों जो बेंच वाइस का यूज है वो रहता है कि to hold a work piece, यानी कि काम का टुकड़ा पकड़ना। 25 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the measuring instrument. ठीक, यहाँ पर जो आपको मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट दिखाया गया है इसका नाम क्या है? तो दोस्तों ये जो आपको मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट दिखाया गया है ये हमारा कहलाता है बोर डायल गेज। तो बोर डायल गेज यहाँ पर हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा। 26 नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the welding device. ये जो आपको वेल्डिंग डिवाइस दिखाया गया है ये हमारा कौन सा है? तो ये जो है दोस्तों हमारा इंजन जनरेटर है। ठीक, 27 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पर कह रहा है दोस्तों which type of service equipment use to hold the lifted vehicle for a long period, यानी कि लंबी अवधि के लिए किस प्रकार की सेवा उपकरण को उठाकर वाहन को रखा जाता है? तो रहता है दोस्तों होइस्ट। तो होइस्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। 28 नंबर क्वेश्चन है, what is the part mark as the X. यहाँ पर दोस्तों जो यक्स रूम में चिन्हित किया गया है ये हमारा क्या है? तो यहाँ पर जो यक्स रूम में जो चिन्हित भाग है ये हमारा कहलाता है लाख। तो ये हमारा दोस्तों लाख है, ठीक, यक्स वाला जो पार्ट है। 29 नंबर क्वेश्चन है यहाँ पर, which electronic unit gives signal to operate IAC valve. IAC valve संचालित करने के लिए कौन सी इलेक्ट्रॉनिक इकाई संकेत देती है? वो रहता है दोस्तों ईसीएम। तो इलेक्ट्रोकेमिकल मशीन यहाँ पर हो जाएगा ये। देखिए 30 नंबर का क्वेश्चन है, what is the name of the pillar. Plier है सर, ठीक, तो ये प्लायर है। तो ये जो प्लायर है दोस्तों, तो ये जो आपको दिख रहा है प्लायर, इसका नाम क्या है? तो ये है दोस्तों हमारा एंड कटिंग प्लायर। और देखिए कह रहे हैं what is the name of the process. ये जो आपको प्रोसेस दिखाया गया है ये कौन सा प्रोसेस है? तो दोस्तों इस चित्र में ये जो प्रोसेस दिखाया गया है ये प्रोसेस हमारा कार्बोराइजिंग का, ठीक। 32 नंबर क्वेश्चन है, which system an accumulator is used. किस सिस्टम में एक संचायक का उपयोग किया जाता है? तो रहता हमारा हाइड्रोलिक सिस्टम। तो हाइड्रोलिक सिस्टम में दोस्तों एक संचायक का उपयोग किया जाता है। 33 नंबर क्वेश्चन यहाँ पर कह रहे हैं कि what is the expansion of H E U I. H E U I का फुल फॉर्म क्या है? तो यह है दोस्तों hydraulically actuated electronically controlled unit injector.
थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन है, what is the part mark as the X. यहाँ पर दोस्तों यक्स पार्ट जो दर्शाया गया ये क्या है, तो ये कहलाता है दोस्तों हमारा डेप्थ मेजरिंग ब्लेड, तो गहराई मापने वाला ब्लेड है वो हमारा। पैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the equipment. चित्र में ये जो आपको इक्विपमेंट दिखाया गया है ये कौन सा इक्विपमेंट है, तो दोस्तों ये हमारा मैकेनिकल जैक। छत्तीस number question, what is the name of the safety device. तो सेफ्टी डिवाइस जो है हमारा गॉगल यानी कि चश्मा है, ठीक। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है, what is the name of the symbol. चित्र में ये जो आपको सिंबल दिखाया गया ये कौन सा सिंबल है, तो दोस्तों ये है हमारा not gate का सिंबल। थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, which is measured by ammeter in an electric electrical circuit. विद्युत सर्किट में अमीटर द्वारा मापा जाता है, तो देखिए विद्युत सर्किट में अमीटर द्वारा करंट यानी कि धारा को मापा जाता है। अब दोस्तों यहाँ पर हमारा ट्रेड का क्वेश्चन खत्म होता है, वर्कशॉप कैलकुलेशन एंड साइंस का क्वेश्चन शुरू होता है। इसमें पहला क्वेश्चन है कि what is the unit of heat, यानी कि ऊष्मा की एसआई इकाई क्या है, तो ऊष्मा की एसआई इकाई होता है दोस्तों जूल। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर कह रहा है कि what are fundamental unit, यानी कि जो मूलभूत इकाइयाँ हैं कौन कौन सी हैं, तो लेंथ, मास और टाइम, ये सब हमारा मूलभूत इकाई है, ठीक। तीसरा क्वेश्चन है, what denotes letter capital M in M K system. तो एम के सिस्टम में जो कैपिटल एम होता है ये मीटर को बताता है, ठीक, के बताता है किलो को, यस बताता है सेकंड को। चौथा क्वेश्चन है, which is a very good conductor, सबसे अच्छा चालक कौन है, तो देखिए जो बहुत अच्छा चालक है वो है कॉपर। पांचवा क्वेश्चन है, which metal is widely used for making casting of machinery part. Machinery भागों की ढलाई बनाने के लिए किस धातु का व्यापक रूप से उपयोग किया जाता है, वो रहता है ग्रे कास्ट आयरन यानी कि दूसरा दूसरा ढलवा लोहा। छठा क्वेश्चन है, what is called mass per unit volume of a substance. किसी पदार्थ के द्रव्यमान प्रति इकाई आयतन को क्या कहते हैं, तो उसे हम लोग डेंसिटी यानी कि घनत्व कहते हैं। अब देखिए इंजीनियरिंग ड्राइंग के आपको दोस्तों यहाँ पर आप छह क्वेश्चन देखने को मिलेगा, जिसमें से पहला क्वेश्चन है कि identify the conventional symbol of a material. ये जो दिखाया गया है सामग्री का पारंपरिक प्रतीक का नाम बताइए। तो ये जो सिंबल है दोस्तों ये है हमारा वाटर का, तो वाटर यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा पानी। दूसरा क्वेश्चन है, which single stroke inclined letter capital A is correct as per I S standard. I S मानक के अनुसार कौन सा single stroke vertical letter A सही है, तो इसमें जो सही है दोस्तों ये वाला सही है कि सात अनुपात पाँच में ये चुका है, ठीक।
अब देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर तीसरा कह रहे हैं identify the name of the prism. ये जो प्रिज्म दिखाया गया है ये कौन सा प्रिज्म है? तो ये प्रिज्म है दोस्तों हमारा हेक्सागोनल प्रिज्म। चौथा है compass used to draw for, compass का उपयोग किसको खींचने या ड्रा करने के लिए किया जाता है? तो कंपास का प्रयोग दोस्तों हम लोग सर्किल का, सर्किल को खींचने के लिए यूज करते हैं। पांचवा क्वेश्चन है which dimension correctly mark in the circle as per standard, मानक के अनुसार सर्कल में कौन सा आयाम सही ढंग से चिन्हित है? तो यह दोस्तों हमारा यहाँ पर जो दर्शाया गया है कि यहाँ से इस तरह से करके यहाँ पर 550 यानी कि इसका जो व्यास है वह 50 है M M. Identify the conventional symbol of material, ये जो कन्वेंशनल सिंबल बताया गया मटेरियल के, ये कौन से मटेरियल का है? तो यह दोस्तों स्टील यानी कि इस्पात का है। अब देखिए यहाँ पर एम्प्लॉयबिलिटी स्किल का दोस्तों 25 क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो जिसमें से पहला क्वेश्चन यहाँ पर है कि communication that involves exchanging information without use of word is called. Communication जिसमें शब्द के उपयोग के बिना सूचना का आदान प्रदान शामिल है क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। तो नॉन वर्बल कम्युनिकेशन यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा है कि which of the following website are not popular for fitting finding job, निम्न में से कौन सी वेबसाइट नौकरी खोजने के लिए लोकप्रिय नहीं है? तो वह ट्विटर डॉट कॉम। ठीक, तो ये सोशल मीडिया है दोस्तों, ना कि नौकरी खोजने की वेबसाइट है। ठीक, अब देखिए यहाँ पर तीसरा क्वेश्चन है कि motivational motivation is categorised into, motivation को वर्गीकृत किया गया है तो ये किया गया है दोस्तों इंट्रिंसिक एंड एक्सट्रिंसिक में, यानी कि आंतरिक और बाह्य में। ठीक, चौथा क्वेश्चन है which one is not a basic tool used in quality circle, quality circle में कौन सा बुनियादी उपकरण नहीं है? तो है टार्क रेंच। तो टार्क रेंच यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। पांचवा है कि hazard use to the toxic properties of chemical are classified as, रसायनों के जहरीले गुणों के कारण होने वालों खतरों को किसके रूप में वर्गीकृत किया जाता है? तो यह केमिकल हैजर्ड यानी कि रासायनिक खतरे के रूप में वर्गीकृत किया जाता है। छठा क्वेश्चन है कि which one is a web browser, कौन सा एक वेब ब्राउजर है? तो इंटरनेट एक्सप्लोरर जो है दोस्तों एक वेब ब्राउजर है। सातवां है कि the expansion of GDP, GDP का फुल फॉर्म है दोस्तों ग्रास डोमेस्टिक प्रोडक्ट। आठवां क्वेश्चन है what is shortcut key for paste command, तो पेस्ट करने के लिए हम लोग कौन सा शॉर्टकट की यूज करते हैं? तो कंट्रोल प्लस ए से, तो कंट्रोल प्लस we, तो कंट्रोल प्लस we से हम लोग दोस्तों पेस्ट करते हैं। कंट्रोल प्लस ए से हम लोग सिलेक्ट करते हैं, कंट्रोल प्लस सी से कॉपी करते हैं, कंट्रोल प्लस एक्स से कट।
अब देखिए नौवां क्वेश्चन, सीपीयू स्टैंड्स फॉर, तो सीपीयू से क्या तात्पर्य है? तो ये सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट है, ठीक। अब देखिए दसवां क्वेश्चन है, which one is not a benefit of oral communication, मौखिक संचार कम्युनिकेशन का लाभ नहीं है, तो इट इज फॉर रिकॉर्ड। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है, which one is a web based accounting, कौन सा एक वेब आधारित लेखांकन है? तो टैली जो है दोस्तों वेब आधारित लेखांकन है। बारह नंबर क्वेश्चन है, which of these expenses are incurred when we move to a new city, यानी कि जब हम किसी नए शहर में जाते हैं तो इनमें से कौन सा खर्च होता है? तो होता है रेंट ऑफ एन अकोमोडेशन, एक आवास का किराया। तेरह नंबर क्वेश्चन है कि M S M E stands for, तो एम एस एम ई का फुल फॉर्म क्या है दोस्तों? इस micro small and medium enterprises. चौदह नंबर क्वेश्चन है, in an email where will you add the recipient email address whom you want to send the copy of an email. एक ईमेल में आप प्राप्तकर्ता का ईमेल एड्रेस, ईमेल का पता कहाँ जोड़ेंगे जिससे आप ईमेल की कॉपी भेजना चाहते हैं? तो रहता है हमारा दोस्तों सीसी में। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, ABC is first aid stand for, तो एबीसी का फुल फॉर्म है दोस्तों एयरवे, ब्रीथिंग और इसका मतलब सर्कुलेशन। सोलह नंबर क्वेश्चन है, which one is an email etiquette, तो एक ईमेल शिष्टाचार कौन सा है? तो कीप ईमेल शॉर्ट, ईमेल को छोटा रखना, ठीक। सत्रह नंबर क्वेश्चन है, which one is use to measure the economic performance of a whole country और रीजन, पूरे देश या क्षेत्र के आर्थिक प्रदर्शन को मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इसके लिए किया जाता है जीडीपी का। अठारह नंबर क्वेश्चन है, during using ATM authentication is provided by customer by entering dot dot dot, तो एटीएम का उपयोग करने के दौरान ग्राहक को दोस्तों पिन लिखकर प्रमाणीकरण प्रदान किया जाता है, तो यहाँ पर पिन डालना पड़ता है एटीएम से पैसे निकालते वक्त। और उन्नीस number question, what is the comfort zone, comfort zone क्या है? तो यह है our familiar life style and behaviour is our comfort zone, यानी कि हमारे परिचित जीवन शैली और व्यवहार ही हमारा आराम क्षेत्र है। बीस नंबर क्वेश्चन है, as compare to small scale business larger scale business required, लघु उद्योग की तुलना में बड़े पैमाने पर व्यवसाय की आवश्यकता है, तो मोर नंबर ऑफ पर्सन यानी कि अधिक व्यक्तियों की संख्या। ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन है कि production is defined as a ratio of, उत्पादन के अनुपात के रूप में परिभाषित किया गया है, तो आउटपुट बटा इनपुट को हम लोग उत्पादन के रूप में परिभाषित करते हैं। अगला क्वेश्चन है बाईस नंबर का, which of the following is not true, कौन सा सत्य नहीं है? तो देखिए ask each customer the same set of question, प्रत्येक ग्राहक से समान प्रश्न पूछना ये सही नहीं है। तेईस नंबर क्वेश्चन है, which market determines the real wage of employment and employment, कौन सा बाजार वास्तविक मजदूरी और रोजगार निर्धारित करता है? तो रहता है लेबर मार्केट यानी कि श्रम बाजार।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a poor communication, किसको पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है? तो मैसेज is ambiguous, यानी कि संदेश का स्पष्ट होना ही पुअर कम्युनिकेशन माना जाता है। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है, which one is considered to be a good communication, कौन से एक अच्छा संचार माना जाता है? तो sender is positive towards receivers, receiver के प्रति प्रेषक सकारात्मक है, यह अच्छा संचार माना जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा diesel mechanic का 2022 का जो अगस्त में पेपर हो तो वो कंप्लीट होता है और इसी तरह से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.